हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके साथ एकदम अलग तरीके की maggi की रेसिपी share कर रही हूँ। इस maggi की रेसिपी को खाने के बाद आप maggi के फ़ैन हो जाओगे। आज जो मैं आपके साथ maggi की रेसिपी share कर रही हूँ वो है street style chinese maggi, और इस maggi का टेस्ट काफ़ी ज़बरदस्त लगता है, तो आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करना। तो चलो फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन में 500 ml पानी ऐड कर देंगे और पानी जब बॉईल होने लगे तो हम इसमें maggi ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने दो maggi डाला है और maggi को आप क्रश मत करना, बिल्कुल साबुता maggi ऐड करना। और जब maggi थोड़ा सा बॉईल होके खुलने लगे तो हम इसे फोक की मदद से हल्का सा उलट पुलट कर देंगे। maggi को आपको ओवर कुक नहीं करना है, बस दो से तीन मिनट के लिए इसे आपको बॉईल करना है। अगर आप इसे ज़्यादा पका दोगे तो आपको वो स्ट्रीट वाला chinese maggi का टेस्ट नहीं आएगा। दो मिनट तक maggi को बॉईल करने के बाद हम maggi को छान लेंगे ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाए और maggi ओवर कुक ना हो। maggi को स्ट्रेन करने के बाद हम इसे फटाफट ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे ताकि maggi में जो भी एक्सेस स्टार्च है वो निकल जाए और maggi का ओवर कुकिंग होना बंद हो जाए। और अब हम maggi में हल्का सा ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से maggi चिपकेगा नहीं और maggi जो है खिली खिली बनेगी। अब हम इस maggi को एक बाउल में डाल लेंगे और maggi में डालेंगे एक tablespoon green chilli sauce, एक table spoon red chilli sauce, आधा टेबल स्पून सोया सॉस और साथ में एक tablespoon tomato ketchup add कर देंगे और एक पैकेट maggi का टेस्ट मेकर डाल देंगे। और अब हम सभी चीज़ों को स्पेचुला की मदद से हल्का हल्का मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से maggi के अंदर एक एक फ्लेवर काफ़ी अच्छे से चिपक जाता है और maggi काफ़ी लाजवाब बनती है। अगर आप सॉस को पैन के अंदर मिलाते हो तो एक एक maggi के अंदर फ्लेवर निखर कर नहीं जाता है। और अगर आप maggi में पहले से सॉस को कंबाइन कर लोगे तो इससे maggi का टेस्ट एकदम अलग लेवल का आता है। तो सारे maggi में सॉस अच्छे से कंबाइन हो चुके हैं। तो अब हम फटाफट से एक पैन ले लेंगे और उसमें हम दो टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। आप कोई सा भी रिफाइंड ऑयल का यूज कर सकते हो। और हमें अब गैस के फ्लेम को हाई पर रखना है। जब ऑयल एकदम अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो हम इसमें कटी हुई लहसुन ऐड कर देंगे, साथ में हम इसमें कच्चा मिर्ची ऐड कर देंगे। इसे मैंने स्लाइसली कट कर लिया है। और अब हम इसमें प्याज ऐड करके इसे एक मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। यहाँ मैंने एक प्याज को स्लाइसली चॉप करके यूज किया है। प्याज को आपको एक से दो मिनट के लिए पिंक होने तक कुक करना है और इस स्टेज पर आपको गैस के फ्लेम को हाई पर ही रखना है, क्योंकि हम चाइनीज़ कुकिंग कर रहे हैं। चाइनीज़ कुकिंग हाई फ्लेम पर होती है।
दो मिनट के बाद हम इसमें बाकी के चॉप्ड किए हुए वेजीज भी ऐड कर देंगे। आप इसमें अपने पसंद का वेजीज ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा कैप्सिकम डाला है, थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ गाजर ऐड किया है, साथ में थोड़ा सा पत्ता गोभी डाला है। और इन सब्जियों को हमें हल्का सा सौते करना है, इसे हमें ओवर कुक नहीं करना है। इसे हम हल्का हल्का टोस्ट करते रहेंगे क्योंकि इसे हम हाई फ्लेम पर कुक कर रहे हैं, तो इसे हल्का हल्का हिलाते रहना ज़रूरी है। एक मिनट के बाद हम इसमें हल्का सा एक टेबल स्पून जितना विनेगर ऐड कर देंगे। साथ में हम इसमें हल्का सा नमक ऐड करेंगे और टेस्ट के लिए हल्का सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर देंगे। और हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें वाइट वाला जो प्याज होता है वो भी ऐड कर सकते हो। नमक आप हल्का सा ऐड करना क्योंकि maggi के टेस्ट मेकर में पहले से नमक होता है, बस हमें वेजीज के लिए थोड़ा सा नमक ऐड करना है। तो इन सब चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसमें सॉस वाला maggi noodles ऐड कर देंगे। साथ में हम इसमें एक पैकेट maggi का टेस्ट मेकर डाल देंगे और अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। इस maggi को बनाने के लिए हमें दो पैकेट maggi का टेस्ट मेकर चाहिए होगा। एक जब हम maggi में सॉस ऐड करेंगे तब, और एक हमें ऊपर से डालने के लिए। इससे maggi में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो यहाँ मैंने maggi को मिक्स करने के लिए एक चिमटे का यूज किया है। आप चाहें तो इसे टोस्ट करते हुए भी मिक्स कर सकते हो। तो रेडी है हमारी street style chinese maggi बनकर। आप चाहें तो ऊपर से इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन से इसको गार्निश कर सकते हो। आप इस maggi को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। एकदम खिली खिली स्पाइसी maggi बनकर रेडी होती है।